हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। AFT चंडीगढ़ बार एसोसिएशन ने एक प्रेस नोट जारी किया है, जिस प्रेस नोट में बताया गया है कि कैसे अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट के सामने भरी सभा में डेरोगेटरी कमेंट्स किए हैं और ये अपमानजनक और तथ्यात्मक रूप से गलत हैं। आखिर अटॉर्नी जनरल ने क्या कहा? क्योंकि disabilitypension जो केसेस हैं उनको उन्होंने डिसेबिलिटी रैकेट का नाम दे दिया, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी, जिसको लेकर पूरे कह सकते हैं कि चंडीगढ़ बार एसोसिएशन में एक निराशा का माहौल था और वो इससे बुरी तरह से आहत हुए। क्या हुआ सुप्रीम कोर्ट के बयान के बाद, ये सारी बातें इस प्रेस नोट में बताई गई हैं और क्या सच्चाई है वो भी बताई गई है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, आप यहाँ पर बार एंड बेंच का ये आर्टिकल देख सकते हैं, असली रैकेट रक्षा मंत्रालय है, यानी एमओडी इज रियल रैकेट। ये कहा है AFT बार एसोसिएशन ने विकलांगता सैनिकों के खिलाफ अटॉर्नी जनरल के रैकेट दावों पर आपत्ति जताई है। पिछले हफ्ते AG वेंकटरमनी ने सुप्रीम कोर्ट में दावा किया था कि विकलांगता पेंशन मामलों में किसी तरह का रैकेट चल रहा है और जो देखिए पूरी तरह से डेरोगेटरी कमेंट था जितने भी न्यायिक प्रक्रिया में जुड़े हुए लोग हैं AFT चंडीगढ़ को लेकर। तो AFT बार एसोसिएशन चंडीगढ़ ने न्यायमूर्ति डीसी चौधरी के AFT की कोलकाता पीठ में स्थानांतरण को चुनौती देने वाली याचिका की सुनवाई के दौरान भारत के अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी द्वारा की गई हालिया टिप्पणी पर कड़ी आपत्ति जताई है। आज जारी बयान में एसोसिएशन ने AG की टिप्पणियों को अत्यधिक परेशान करने वाला बताया और कहा कि उन्होंने इसे रैकेट कहकर न्यायिक निकायों और विकलांग सैनिकों के पक्ष में पारित फैसलों पर आक्षेप लगाया है। देखिए, मैं आपको वो प्रेस नोट भी दिखाऊंगा जिसमें ये सारी बातें बताई गई हैं। पिछले हफ्ते भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की अध्यक्षता वाली पीठ के समक्ष प्रस्तुत हुए थे AG वेंकटरमनी ने एसोसिएशन की याचिका को मिलीभगत बताया था और दावा किया था कि विकलांगता पेंशन मामलों में किसी तरह का रैकेट चल रहा है। न्यायमूर्ति डीसी चौधरी के स्थानांतरण को चुनौती देने वाली एसोसिएशन द्वारा दायर याचिका के खिलाफ केंद्र सरकार सीओ से पेश हुए थे यहाँ पर AG, उन्होंने ये दलील दी थी। अब एसोसिएशन ने देखिए अपना बयान दिया है, अपमानजनक बताया है, तथ्यात्मक रूप से गलत बताया है इसको। उसमें उन्होंने कहा कि देखिए उनकी गलती नहीं है, उनको जैसी ब्रीफिंग दी गई थी उन्होंने उस टाइप का वहां पर कमेंट किया है।
इसमें कहा गया है कि असली रैकेट रक्षा मंत्रालय था जो निपटाए गए मामलों में भी विकलांग सैनिकों, विधवाओं, वृद्ध पेंशन भोगियों के खिलाफ नासमझ अनावश्यक अपील समीक्षा करता है, अपील की अनुमति के आवेदन दायर कर रहा था। आप सभी को पता है कि देखिए बहुत से ऐसे केसेस हैं जो AFT में सुनवाई हुई, उसके खिलाफ उन्होंने हायर कोर्ट्स में, चाहे हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, कई बार अपील की है। यहाँ पर बोला कि भैया समीक्षा किया जाना चाहिए, लेकिन और बार बार ऐसा हुआ है कि माननीय कोर्ट्स ने AFT के फैसलों को सही ठहराया है और जो विकलांगता पेंशन वाले जो भी हमारे सैनिक हैं, वेटरन्स हैं, उन सभी के पक्ष में फैसले दिए हैं। और आप सभी को पता होगा कि देखिए AFT क्या काम करता है। जब आप AFT का कोई भी जजमेंट देखते हैं तो आप उसमें कुछ चीज़ें कॉमन ज़रूर देखते होंगे। वो होता है कि देखिए AFT बोलता है कि देखिए सुप्रीम कोर्ट के इस आधार पर, सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के आधार पर, माननीय हाई कोर्ट के उस जजमेंट के आधार पर हम ये फैसला दे रहे हैं। यानी वो उनका कोई भी फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट द्वारा बनाए गए जो भी उन्होंने रूल्स बनाए हैं, जो भी उन्होंने डिसीजंस दिए हैं, उनके आधार पर यह फैसला दिया जाता है। एसोसिएशन ने कहा कि AG के बयान न केवल AFT के स्वतंत्रता पर सीधा हमला है, बल्कि इस देश के लिए हमारे सैनिकों के बलिदान का भी अपमान है। इसमें कहा गया कि किसी तरह के प्रयासों का उद्देश्य AFT के अन्य सदस्यों की इच्छा शक्ति और संकल्प को कमजोर करना है, जो पूरी तरह से गलत है। इसमें देखिए बताया गया है कि विकलांगता पेंशन के सभी मामलों का फैसला या निपटारा उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय द्वारा किया गया है और फिर भी कर्मियों को विकलांगता मामलों में AFT के सामने जाना पड़ता है। देखिए अगर हम बात करें कोई disabilitypension के केस में सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ने कोई जजमेंट दे दिया तो देखिए कायदे में होना चाहिए कि सरकार को उस पर एक कानून बनाना चाहिए और बोलना चाहिए कि भाई जो इसके दायरे में आते हैं उन सबको ये पेंशन मिल जाएगी, ये डिसेबिलिटी मिल जाएगी। लेकिन उनको इंडिविजुअल केसेस में AFT जाना पड़ता है, केस करना पड़ता है, कई साल इंतजार करना पड़ता है और केस जीतने के बावजूद भी कई कई साल एमओडी में फाइल पड़ी रहती है। ये अपने आप में पूरी तरह से गलत है। AFT केवल उच्चतम न्यायालय द्वारा तय किए गए कानून के अधिकार आधार पर आदेश पारित कर रहा है। ऐसे कई आदेशों को उच्चतम न्यायालय तक चुनौती दी गई है और विस्तृत निर्णयों द्वारा बरकरार रखा गया है। उस अर्थ में AG का बयान विकलांगता लाभ पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निर्धारित कानून पर उनकी खराब राय को दर्शाता है और ये जो आरोप उन्होंने लगाए हैं ये बेबुनियाद हैं, इनको लगाने का कोई भी लॉजिक नहीं है। देखिए उन्होंने आगे ये भी कहा कि सैकड़ों सैनिक जिन्होंने सर्विस के दौरान तनाव या तनाव के कारण अपने अंग खो दिए हैं या गंभीर चिकित्सीय स्थिति का सामना करना पड़ा है, वे वर्तमान में विभिन्न न्यायालयों में विकलांगता लाभ की मांग कर रहे हैं और उनकी विधवाएं विकलांगता के कारण उनकी जो मृत्यु हुई है उसके लाभ की बात कर रही हैं। क्या ये रैकेटर्स हैं, क्या ये रैकेट चला रहे हैं? सैन्य जीवन की वास्तविकता जानने के लिए विद्वान AG को एक आम सैनिक के जीवन में एक दिन जाना चाहिए, उनके साथ बिताना चाहिए, तब आपको पता चलेगा कि देखिए रैकेट वास्तव में होता क्या है। देखिए यहाँ पर जो सबसे बड़ा केस था वो सबसे बड़ा केस था ऑनररी नायब सूबेदार केस में। देखिए जिसका फैसला 2017 में दे दिया गया था। देखिए 17 में जब ये फैसला दिया गया था तब आपको पता होगा कि देखिए उस टाइम पे जस्टिस डीसी चौधरी जो है AFT में नहीं थे। AFT चंडीगढ़ में जस्टिस चौधरी जो हैं 2001 में शामिल हुए थे और ये फैसला 2017 का है, जिनको हक दिलाने के लिए इन्होंने देखिए पीफा के अधिकारियों को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया था और अगले दिन उनकी सुनवाई थी, एक दिन पहले उनका ट्रांसफर कर दिया जाता है। ये अपने आप में देखिए एक बड़ी बात थी। हालाँकि देखिए यहाँ पर बताया गया कि जो चेयरपर्सन हैं उनके पास अधिकार होते हैं, उनके अधिकारों के तहत टेम्परेरी ट्रांसफर किया गया है, वास्तविकता है ये। लेकिन उन्होंने देखिए जो भी बात कही है वो मैं आपको यहाँ पर उनके प्रेस नोट से भी दिखा देता हूँ। देखिए ये है वो प्रेस नोट जो जारी किया है 16 अक्टूबर 2023 को। The armed forces tribunal Chandigarh bench bar association takes strong exception to the demeaning comments made by the learned attorney general in open court against judicial bodies and disabled soldiers. क्योंकि देखिए उन्होंने रैकेट्स कहा था, इस वर्ड को लेकर देखिए काफ़ी आपत्ति थी। ये सारी बातें जो मैंने आपको हिंदी में पढ़ के सुनाई हैं ये आप देख सकते हैं, इंग्लिश में भी चली है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर एक चीज़ और बताई गई है कि देखिए जो फाइनेंशियल इंप्लीकेशंस होते हैं, ये जो बताया कि भाई हमारे लाखों रुपए देने पड़ रहे हैं, आखिर ऐसा नहीं है। बोला इतने पंद्रह सौ हज़ार केसेस हैं, यहाँ पर बताया पंद्रह हज़ार cases of disability pension have been decided in favour of disabled soldiers by the honourable supreme court, honourable high courts and A F Ts. इन सबके द्वारा ये पंद्रह हज़ार केसेस जो हैं क्लियर किए गए हैं। And all the these cases are racket, क्या ये सब एक रैकेट का हिस्सा है? ऑन 10 अक्टूबर 2014 in a bench matter led by the civil appeal 418 2022, जिसमें 800 अपील फाइल की गई थी एमओडी के द्वारा अगेंस्ट द डिसेबल्ड सोल्जर्स, उन सबको एक ही झटके में 3 जजों की बेंच ने समाप्त कर दिया था, खत्म कर दिया था। यानी जो उनकी अपील थी, जो AFT का निर्णय था, उसको सही माना था। और देखिए कई बार ऐसा हुआ है, आप सभी जानते हैं द विड्रॉन ऑन, उसके बाद में देखिए कई बार ऐसा हुआ है कि केसेस हुए हैं लेकिन वो विड्रॉ कर लिए गए हैं प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, मनोहर पर्रिकर जी द्वारा, निर्मला सीतारमण जी द्वारा। Was that a racket as per the learned AG? ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। देखिए यहाँ पर उन्होंने ये भी बताया कि देखिए जो AFT का केस था 2017 का था ऑनरेबल नायब सूबेदार का, और ये जो जज हैं 2021 में आए थे, तो आप इसको इस तरह से कैसे बोल सकते हैं कि देखिए वो गलत तरीके से ट्रीट कर रहे हैं। और अनदर कैजुअल रिमार्क्स जो था वो था arrears of lakhs of rupees in some odd cases being directed to being heard by the court. On deeper analysis, we have discovered that AFT order simply emanate from MOD order. जो एमओडी का लेटर है 10 फरवरी 2014 का, उस लेटर के आधार पर ही जजमेंट देता है AFT issued in terms of directions कि भैया कितना पैसा कब का एरियर देना है, क्या देना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर उनको बताई गई हैं, उसी आधार पर ये फैसले दिए जाते हैं। यहाँ पर देखिए अगर disability pension, family pension arrears की बात करें, would be release to the affected parties with effect from 1 जनवरी 1973, जहां पर यह बताया गया है। तो यानी सारी बातें जो निकल के सामने आ रही हैं वो सारी बातें ये हैं कि देखिए जो भी जजमेंट्स AFT द्वारा दिए जाते हैं वो या तो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट या गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के आधार पर ही दिए जाते हैं। फिर इनको इस टाइप से बोलना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। देखिए the real racket is MOD, जो इतने disabled soldiers, widows, old pensioners के जो सेटल्ड मैटर्स हैं उनको अपने पास दबा के बैठा है, ये वास्तव में एक रियल कह सकते हैं कि रैकेट है। सिविल अपील नंबर देखिए यहाँ पर दे रखी है कि उसमें देखिए माननीय कोर्ट ने भी जो AFT के जजमेंट्स हैं उनको पूरी तरह से सही माना है और अजय श्योरन जो सेक्रेटरी हैं बार एसोसिएशन के, उन्होंने ये लेटर जो है प्रेस नोट जारी किया है। तो ये थी आज की बड़ी खबर। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।